दोस्तों, अगर आपने 12th क्लास science से पास की है तो आपके पास कितने करियर ऑप्शंस होते हैं? इसका जवाब काफी स्टूडेंट्स के पास होगा। लेकिन जब बात 12th Arts के बाद के करियर ऑप्शन की आती है तो ज्यादातर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि बहुत से लोगों को लगता है कि 12th Arts के बाद ग्रेजुएशन और उसके बाद किसी government job की प्रिपरेशन करके ही करियर बनाया जा सकता है। हालांकि ये सिर्फ एक मिथ है, क्योंकि आजकल Arts students के लिए भी उतना ही ज़्यादा स्कोप और करियर ऑप्शन मौजूद हैं जितना कि एक साइंस स्टूडेंट्स के लिए। अगर आप आर्ट्स से प्लस टू कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं, साथ ही अपने करियर को लेकर भी चिंतित हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज हम बताने जा रहे हैं कि 12th Arts के बाद आप कौन-कौन से बेहतरीन फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं। तो आइए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ज़्यादातर लोग आर्ट्स सब्जेक्ट को एक अच्छा करियर ऑप्शन नहीं मानते। उनको लगता है कि ये सिर्फ पढ़ाई में कमज़ोर स्टूडेंट्स के लिए ही है, यानी कि ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो साइंस या कॉमर्स नहीं पढ़ सकते। हालांकि ये बात बिल्कुल गलत है। कई छात्र अपने इंटरेस्ट से भी आर्ट्स सब्जेक्ट चूज करते हैं और उनके लिए भी बहुत सारे करियर ऑप्शन मौजूद हैं। इसीलिए आइए कुछ बेहतरीन कोर्स के बारे में जानते हैं जिसे आप 12th Arts के बाद करके एक सक्सेसफुल करियर बना सकते हैं। नंबर एक, BA, bachelor of arts. जब आप आर्ट्स से बारहवीं कर लेते हैं तब आप बैचलर ऑफ आर्ट्स से संबंधित कई सारे ग्रेजुएशन कोर्स कर सकते हैं जो आपके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग हो। जो ऑप्शंस की बात करें तो इनमें BA political science, BA animation, BA economics, BA social science, BA psychology और बीए हिस्ट्री वगैरह शामिल हैं। इनमें से किसी भी सब्जेक्ट से बैचलर डिग्री करने के बाद आप गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों तरह की जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Number two, BBA, bachelor of business administration. ये एक बैचलर डिग्री कोर्स है जो बारहवीं के बाद किया जाता है। दरअसल ये सबसे लोकप्रिय कोर्स में से एक है और इसे करने के बाद छात्र मार्केटिंग, सेल्स, फाइनेंस, हॉस्पिटैलिटी, शिक्षा एवं सरकारी क्षेत्र में करियर बना सकते हैं। बीबीए में आप अपनी पसंद के अनुसार कोई भी कोर्स चुन सकते हैं, जैसे BBA marketing, BBA computer application, BBA finance, BBA digital marketing, BBA human resource management और बीबीए इंटरनेशनल बिजनेस। नंबर तीन, BA travel and tourism course. अगर आप घूमने फिरने का शौक रखते हैं और इसमें अपना करियर बनाना चाहते हैं तो ये कोर्स आपके लिए एक बेस्ट करियर ऑप्शन बन सकता है। आज के समय में ये सबसे ट्रेंडिंग प्रोफेशन है जिसमें ज़्यादातर यूथ अपना करियर बना रहे हैं। इस बैचलर डिग्री को करने के बाद आप इससे संबंधित कई सारी सरकारी और प्राइवेट जॉब्स पा सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो इसमें अपना खुद का बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं, जिसमें ट्रैवल गाइड से लेकर ट्रैवल इन्फ्लुएंसर तक के काम शामिल हैं।
नंबर चार, B A L L B. B A L L B एक पाँच वर्षीय इंटीग्रेटेड कोर्स है जिसमें लॉ की पढ़ाई की जाती है। इस कोर्स में छात्रों को राजनीतिक विज्ञान, अर्थशास्त्र, इतिहास से लेकर विभिन्न लॉ के सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं। इसको करने के बाद छात्र वकील या मजिस्ट्रेट जैसी जॉब्स को पा सकते हैं और देश की न्याय व्यवस्था में अपना सहयोग दे सकते हैं। नंबर पाँच, fashion designing. Bachelor of fashion designing तीन से चार साल का कोर्स होता है जिसमें छात्रों को इंटरनेशनल फैशन ट्रेंड्स और अन्य डिजाइन्स की जानकारी दी जाती है। इस कोर्स को करने के बाद स्टूडेंट्स बाद में बड़े-बड़े सेलिब्रिटी और फैशन डिजाइनिंग कंपनियों के साथ काम कर सकते हैं और फैशन एवं डिजाइनिंग में करियर बना सकते हैं। नंबर छः, architecture. Bachelor of arts in architecture एक पाँच वर्षीय अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है जिसमें आर्ट्स के साथ-साथ किसी भी स्ट्रीम के छात्र एडमिशन ले सकते हैं। इस कोर्स में बिल्डिंग के स्ट्रक्चर, मॉडल, ब्लूप्रिंट बनाना सिखाया जाता है। इस फील्ड में करियर बनाने के लिए छात्रों को national aptitude test in architecture यानी नाटा जैसे प्रवेश परीक्षा पास करनी होती है। नंबर सात, पत्रकारिता। अगर आप Arts students हैं तो bachelor of arts in journalism यानी कि बीएजी कोर्स में भी अपना करियर बना सकते हैं और प्रिंट, रेडियो, टीवी, पत्रकारिता में काम कर सकते हैं। इसके अलावा इस कोर्स के माध्यम से एंकरिंग, विज्ञापन, फिल्म, मीडिया जैसे क्षेत्र में भी करियर के विकल्प खुल जाते हैं। ये एक एडवेंचर से भरा हुआ करियर है जहां आपको हर रोज नए एक्सपीरियंस मिलेंगे और काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। इसलिए ये आपके लिए एक अच्छे करियर ऑप्शन के साथ-साथ बेहद मज़ेदार जॉब भी होने वाला है। नंबर आठ, bachelor of fine arts, B F A. Bachelor of fine arts यानी बी एफ ए ललित कला, विजुअल आर्ट्स और परफॉर्मिंग आर्ट्स के क्षेत्र में स्नातक डिग्री है। ये डिग्री कोर्स दिल्ली, मुंबई, पुणे, बेंगलोर, हैदराबाद और भारत के अन्य सभी राज्यों के कई कॉलेजों में कराया जाता है। इसलिए अगर आपका सपना एक आर्टिस्ट बनने का है तो ये कोर्स आपके लिए Best Career Option साबित हो सकता है। नंबर नौ, सिविल सर्विस। Arts stream के छात्रों के लिए गवर्नमेंट सिविल सेवा सर्विस जैसा करियर चुनना भी बेहतर हो सकता है, क्योंकि इनकी परीक्षाओं में ज़्यादातर हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिक्स जैसे सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, जो Arts स्ट्रीम का छात्र स्कूल से ही पढ़ता है। अगर बात करें सिविल सर्विस जॉब्स की, तो इसमें बहुत ही हाईली रेपुटेशनल जॉब्स शामिल होती हैं, जैसे आईएएस, आईपीएस, आईएफएस आदि। अगर आप देश के लिए आधिकारिक तौर पर कुछ सहयोग करना चाहते हैं तो ये एक बेस्ट ऑप्शन साबित हो सकता है। बाकी हमारी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।
अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।